तो दोस्तों dhani Services ने अपने क्वार्टर टू के नंबर को डिस्क्लोज कर दिया है। तो चलिए देखते हैं क्या है क्वार्टर टू के नंबर्स के अंदर। तो ये डाटा बेसिकली लाख में दिया हुआ है, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके समझाता हूँ क्या हुआ है। तो देखिए पिछले क्वार्टर में क्या होता है, पिछले क्वार्टर में कंपनी का टोटल रेवेन्यू अगर देखा जाए जो कंपनी ने ऑपरेशन के थ्रू जनरेट किया था 246 करोड़ के आसपास कंपनी ने जनरेट किया था। पिछले साल देखा जाए तो पिछले साल तीन सौ तीन सौ चौंतीस करोड़ के आसपास था, जो कि इस क्वार्टर में देखा जाए तो घट के 130 करोड़ के आसपास हो गया। तो साल दर साल कंपनी के रेवेन्यू के अंदर एक बहुत बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल रही है। अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं कि 60 से 70 परसेंट के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिल रही है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बात करें तो वहाँ भी कंपनी का रेवेन्यू ऑलमोस्ट 50 परसेंट गिर चुका है। तो रेवेन्यू तो बहुत ख़राब दी है कंपनी ने इस क्वार्टर में, क्योंकि 50-60 परसेंट की गिरावट मेरे हिसाब से छोटी गिरावट तो नहीं होती, उसको बड़े गिरावट में ही जाना जाता है। चलिए एक्सपेंस देखते हैं, एक्सपेंस में क्या हुआ है। पिछले क्वार्टर में कंपनी का एक्सपेंस अगर देखा जाए तो कंपनी ने तीन सौ तिरपन करोड़ खर्च किए थे, पिछले साल छः सौ इकसठ करोड़ खर्च किए थे, जबकि इस क्वार्टर में 280 करोड़ कंपनी ने खर्च किए हैं। तो ओवरऑल कंपनी का जो प्रॉफिट है वो देख लेते हैं, क्योंकि पिछले क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट अगर देखा जाए, ये रहा हमारे सामने, पिछले क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट देखा जाए तो कंपनी 103 करोड़ के लॉस में थी, पिछले साल 205 करोड़ के लॉस में थी, जबकि इस क्वार्टर में 87 करोड़ के लॉस में है। तो यहाँ पे अगर आपको लगेगा कि अरे लॉस तो कंपनी का हो गया है, अच्छा हो गया, पहले साल अब मतलब पिछले क्वार्टर अब पिछले साल से बेहतर है लॉस, तो एक चीज़ आप मुझे बताइए, लॉस से आप कंपेयर कीजिए करेंगे नंबर्स को या कंपनी के रेवेन्यू से कंपेयर करेंगे? रेवेन्यू तो 50-60 परसेंट गिर गया ना, अगर लॉस को जीरो ही करना है तो एक काम करते हैं ना, रेवेन्यू को ही जीरो कर देते हैं, जब रेवेन्यू ही जीरो होगा तो लॉस ही जीरो हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो ऐसा नहीं कर सकते ना। तो कम आप समझिए, रिजल्ट को समझिए। कुछ लोग बोलेंगे कि रिजल्ट मतलब कंपनी लॉस बचा ली है, लॉस में तो कंपनी का अच्छा नंबर आया है, नहीं है, कंपनी का रेवेन्यू गिर गया है, सिंपल है, सब कुछ खत्म हो गया है। कंपनी अगर अपने आधे रेवेन्यू पे आ जाती है, कंपनी का परफॉर्मेंस आधा हो जाता है, कंपनी अगर कंपनी का जो इनकम करने का जो सोर्स है वही अगर आधा हो जाता है, तो आने वाले समय में कंपनी कैसे अपने लॉस को रिकवर करेगी, कैसे अपने लॉस को बचाएगी फिर? तो ये दिक्कत वाली बात है। तो नंबर्स देखिए, मेरे हिसाब से तो निगेटिव नंबर है, क्योंकि कंपनी ने रेवेन्यू कम कर दिया है, जो मुझे सबसे ज़्यादा डेंट पहुंचा रहा है कि कंपनी अगर पाँच दस परसेंट के आसपास का रेवेन्यू कम रहता तो चलता भी, लेकिन पचास साठ परसेंट की गिरावट रेवेन्यू के अंदर, वो मुझे नहीं लगता कि एक पॉजिटिव साइड है। हाँ, अगर आपके पास शेयर है तो आप क्या कर सकते हैं, आप देखिए आप क्या कर सकते हैं। मेरा काम है सच्चाई बताना, ये बस यही है जो सामने है मैं वो बता दिया, बाकी आप देखिए क्या, क्या कर सकते हैं। तो बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।